नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आई होप यू कि आप अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं Computer क्या-क्या मिलकर के बना है। जनरली कहा जाए तो Computer लोहा, टीना, शीशा, प्लास्टिक, अल्युमिनियम, ये सब सारे चीज़ मिलकर के बना है। लेकिन मुख्य रूप से कहा जाए कि Computer क्या चीज़ मिलकर के बना है, तो आज इसी चीज़ को हम लोग जानने वाले हैं कि Computer क्या मिलकर के बना है। Computer मुख्य रूप से दो चीज़ों को मिलकर के बना है, जिसमें पहला नंबर पे आता है सॉफ्टवेयर और दूसरा नंबर में आता है हार्डवेयर। अब सॉफ्टवेयर क्या है ये जानेंगे हम लोग और हार्डवेयर क्या है ये जानेंगे हम लोग। अब सॉफ्टवेयर क्या है, जिसे हम देखते हैं, जिस पर हम काम करते हैं लेकिन छू नहीं सकते हैं, वो है आपके पास सॉफ्टवेयर। दूसरा नंबर हार्डवेयर क्या है, जिसे हम देख सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं, उसे छू सकते हैं, वो है आपके पास हार्डवेयर। जनरली कहा जाए कि जैसे आप पढ़े होंगे पदार्थ में ठोस, ठोस एकदम हार्डवेयर का जैसा है, और दूसरा पढ़े होंगे गैस, लेकिन वहाँ पे क्या होता है गैस में कि हम अनुभव कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अनुभव नहीं कर सकते हैं। जनरली कहा जाए जैसे हमको वीडियो में आप देख रहे हैं तो ऐसा नहीं कि वीडियो में आप हमको पकड़ लीजिएगा, यानी आप वहाँ से छू नहीं सकते हैं, लेकिन आपके पास जो मोबाइल है, जो आपके पास सिस्टम है, उसको आप पकड़ सकते हैं, देख सकते हैं, उस पर काम आप कर सकते हैं। तो आपके पास जो मोबाइल, जो Computer आपके पास है, वो आपके पास हो गया हार्डवेयर। और यहाँ पे जो वीडियो हम दिखा रहे हैं ये हमारा वीडियो हो गया क्या चीज़, सॉफ्टवेयर। अब इसी चीज़ को जानेंगे कि सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं, हार्डवेयर कितने प्रकार के होते हैं, क्या है सारे चीज़। तो चलते हैं हम आगे और जानते हैं हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बारे में। Computer मुख्य रूप से दो चीज़ों को मिलने से बना है। पहला नंबर आता है सॉफ्टवेयर और दूसरा नंबर आता है हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर को देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं, लेकिन छू नहीं सकते हैं। लेकिन ये तीनों काम यहां पे होने वाला है। देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं और छू भी सकते हैं। वैसे भाग को बोलेंगे हार्डवेयर और इस भाग को बोलेंगे सॉफ्टवेयर। अब आगे चलते हैं, सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं। सॉफ्टवेयर जनरली बोला जाए तो मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। पहला नंबर सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा number application software. System software ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो सिस्टम को यानी अपने Computer को स्टार्ट करने में सहायता करता है। साथ ही साथ इसके अलग-अलग जो भाग होते हैं सभी भाग को नियंत्रित यही करता है, यानी कर सकते हैं, कंट्रोल करता है।
सभी पार्ट को कंट्रोल करने का काम होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर का। सभी भाग को कंट्रोल करने का काम सिस्टम सॉफ्टवेयर का, और सिस्टम को स्टार्ट करने का काम भी होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर का। यानी Computer स्टार्ट होगा, कितना देर से स्टार्ट होगा, कितना जल्दी स्टार्ट होगा, ये सब सारे चीज़ डिफरेंट होते हैं, डिसाइड किए हुए रहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर पे। अब दूसरा नंबर यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जिसको शॉर्ट में आप लोग बोलते हैं ऐप्स, इसी को बोलते हैं, मोबाइल में यूज करते हैं जिसको बोलते हैं हम ऐप्स। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर रह करके काम करता है। यानी कहने का मतलब है कि अगर आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर खराब है तो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर काम करने वाला नहीं है। यानी ना ही आपके हर एक पार्ट को कंट्रोल किया जा सकता है, ना ही सिस्टम को स्टार्ट किया जाता है। यही सॉफ्टवेयर खराब हो जाता है जिसके कारण से आप बोलते हैं कि सिस्टम जो हमारा है खराब हो गया है, यानी सॉफ्टवेयर अपलोड करना है, सॉफ्टवेयर चढ़ाना है मोबाइल का, इसी सॉफ्टवेयर से। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होता है जैसे मान लीजिए कि आपके पास व्हाट्सअप है, फेसबुक है, व्हाट्सअप रहे या ना रहे मोबाइल को कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। बस यही है कि यहाँ पे व्हाट्सअप आप नहीं चला सकते हैं। लेकिन आपका मान लीजिए कि सिस्टम सॉफ्टवेयर, जैसे मान लीजिए कि आपका सिस्टम का सेटिंग एक ख़त्म है, फ़ोन सेटिंग नहीं है, तो क्या आप कॉल कर लीजिएगा, ऐसा होने वाला नहीं है। तो सिस्टम वो होता है कि जो आपके पास सेटिंग, मोबाइल का सेटिंग होता है, मोबाइल के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि Computer का सॉफ्टवेयर क्या होता है। ऐसे दोनों एक ही है, लेकिन मोबाइल ज़्यादातर यूज किए हैं आप तो उसको समझ में अच्छा से आएगा। इसके कारण से हम मोबाइल को टॉपिक लेकर के चल रहे हैं। सेटिंग अगर आपका ख़राब हो जाए तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन काम करने वाला नहीं है। जब आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते होंगे, डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करते होंगे, इंस्टॉल कर लेने के बाद सिस्टम वहाँ पे बैठा हुआ रहता है, कहता है कि हमको अलाउ दीजिए। हर एक एप्लीकेशन को सिस्टम अलाउ करेगा, अगर अलाउ नहीं करेगा वहाँ पे डेनी कर देगा। दो ऑप्शन मिलता है आपके पास, अलाउ और एक डेनी। अगर अलाउ करते हैं तो व्हाट्सअप चलेगा, अगर डेनी कर दिए तो व्हाट्सअप चलने वाला नहीं है। उसी तरह से व्हाट्सअप बहुत सारे चीज़ से मांगते हैं अलाउ आपके पास, जैसे हो गया gallery allow, system allow, contact number, camera, mic, ये सब सारे चीज़ को मांगता है वहाँ पे और आपको वहाँ पे अलाउ करना होता है। अगर कोई भी एक ऑप्शन डेनी कर देते तो आपका व्हाट्सअप चलने वाला वहाँ पे नहीं होता है। तो यही होता है आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा नंबर होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। डिफिनेशन आप खुद से लिख सकते हैं। देखिए सॉफ्टवेयर का डिफिनेशन अगर लिखना तो लिख सकते हैं आप, वैसा भाग जिसे हम देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते, वैसे भाग को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। हार्डवेयर में हो गया आपके पास जिसे हम देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं, छू सकते हैं, वैसे भाग को बोलेंगे हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा number application software. System software system को स्टार्ट करने में सहायता करता है तथा भाग को कंट्रोल करने में। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर रह करके कार्य करते हैं। अब देखिए कोई कोई ऐसे एप्लीकेशन को बनाए जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमको केवल एक ही काम करना है, हमको केवल व्हाट्सएप पे चलाना है, व्हाट्सएप में अलग अलग टाइप का हमको यूज करना है। उसी तरह से जैसे होता है कि बैंक में हमको केवल टैली पे काम करना है, तो वहाँ पे क्या होता है कि एप्लीकेशन जो भी होता है टैली को, टैली को एक प्रोग्रामिंग किया जाता है। प्रोग्रामिंग कहने का मतलब कि हम डिसाइड करेंगे कि कौन से बटन से क्या होगा, कौन से बटन से कैसे काम होगा, हमको जल्द काम करना है, उसी काम पे मेन फोकस रहता है। तो वैसे सॉफ्टवेयर जो बनाए जाते हैं एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग करके, उसको पर्सनली प्रोफेशनल यूज करने के लिए बनाया जाता है। वैसे सॉफ्टवेयर को हम यहाँ पे कहते हैं प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर। जनरली यहाँ पे जो भी है आपके पास मुख्य रूप से सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और एक नया मिल गया आपके पास प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को प्रोग्राम करके उसमें कुछ सेटिंग को सेट कर करके कर करके एक नया सॉफ्टवेयर बनाया जाता है जिसको बोला जाता है प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर। अब यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा Computer में अगर आकर के हम देखें तो Computer में जैसे सिस्टम सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है, जैसे देखिए आपके पास पहले चलता था एक्सपी, लिनक्स, जैसे अभी चल रहा है विंडो, विंडो सेवन, विंडो एट, ये सब बोलते रहते हैं, विंडो इलेवन, विंडो नाइन, ये सब अलग अलग, विंडो टेन, यही है आपके पास विंडो। यानी ये क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, सिस्टम है। जैसे होता है ना मोबाइल में भी कि सेटिंग है तो इसको में क्या है, स्नैपड्रैगन ये है, ये है, अलग अलग सब सेटिंग है, प्रोसेसर अलग है, यही सब आपके पास यहाँ पे भी है। विंडो, एंड्रॉयड है, आईफोन है, क्या है, एंड्रॉयड है तो कैसे चलेगा, आईफोन कैसे चलेगा, ये सब सारे चीज़ सबका अलग अलग सिस्टम होता है। उसी तरह से यहाँ पे भी Computer का भी सिस्टम होता है। पहले था एक्सपी, लिनक्स, विंडो, एक होता था डॉस, अभी भी डॉस से ऑपरेटिंग किया जाता है, डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम होता है डॉस। ये सब सारे जो, जो भी हैं आपके पास सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। और दूसरा नंबर पे जैसे आपके मान लीजिए कि पेंट, टैली, फेसबुक, व्हाट्सअप, ये सब जो भी आते हैं आपके पास एप्लीकेशन, इसको बोलते हैं हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। बैंक के सब में काम कीजिएगा तो वहाँ पे प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर रखा जाता है, स्पेशली बनाया जाता है कि हमको ये बस यही यूज करना। तो देखिएगा वहाँ पे जल्द जल्द काम कर लेते हैं। तो टैली में अगर आप काम जानते हैं तो जान जाइएगा कि प्रोग्रामिंग क्या क्या किया जाता है, ऐसे क्या नहीं किया जाता, सारा चीज़। तो इस तरह से हम लोग आज क्लियर करें ये सॉफ्टवेयर को। दूसरा नंबर पे आपके पास पॉइंट पे है हार्डवेयर। अब चलते हैं हार्डवेयर पे। हार्डवेयर को देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं, छू सकते हैं, यानी माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, सीपीयू, ये सब सारे चीज़ को माउस को हम पकड़ सकते हैं, छू सकते हैं, देख सकते हैं, ये सब सारे चीज़ होते हैं आपके पास क्या चीज़, हार्डवेयर। अब देखिए हार्डवेयर को बांटा जाता है, ठीक है। हार्डवेयर कितने प्रकार का होता है ये नहीं डिसाइड होता है। हार्डवेयर को बांटा गया, निरूपित किया गया है तीन भाग में, इनपुट के रूप में, प्रोसेसिंग के रूप में और आउटपुट के रूप में।
इस वीडियो से पहले ही आपको पढ़ा दिया गया है कि इनपुट क्या होता है, प्रोसेसिंग क्या होता है, आउटपुट क्या होता है। अगर इस चीज़ को क्लियर नहीं है तो पिछले वाला वीडियो में आप जाएं और वहाँ पर देखें, देखने के बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि कौन सा क्या होता है से। लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ हम लेकर के चलते हैं, आपको समझ में आ जाए। इनपुट होता है वैसा भाग जिस भाग से Computer को डाटा या इंफॉर्मेशन दिया जाता है। माउस, कीबोर्ड, ये सबसे क्या होता है कि हम डाटा इंफॉर्मेशन भेजते हैं। हमको एक है, एक लिखिए, बाहुबली टू फिल्म दिखाइए तो हम लिखते हैं तो जा, जाता है आपके पास। तो ये सब सारे चीज़ हो जाते हैं इनपुट डिवाइस में। डिवाइस कहने का मतलब होता है भाग। Computer के कौन से भाग जो रहेंगे इनपुट में रहेंगे, कौन से भाग प्रोसेसिंग में रहेंगे, कौन से भाग आउटपुट काम करेंगे। इनपुट हो गया कीबोर्ड, माउस, ये सब सारे चीज़ रहेंगे, माइक्रोफोन, ये सब। प्रोसेसिंग हमेशा देखिए, प्रोसेसिंग डिवाइस एक ही होता है जिसको बोलते हैं सीपीयू। माइंड का ही खेला सब है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये डिवाइस छिप जाता है, यानी आपके पास आगे चल के क्वेश्चन ये नहीं मिलने वाला है कि प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है इसे। आगे यहाँ पे पॉइंट है जो है आपके पास आउटपुट। तो मुख्य रूप से दो ही चीज़ चलता है, इनपुट और आउटपुट। प्रोसेसिंग डिवाइस छिप जाता है, कारण क्या है कि एक ही है सीपीयू जो है आपके पास प्रोसेस का काम करेगा। आउटपुट कहता है कि अगर हम दिए, इस पर जो काम किया है, काम करने के बाद किस भाग से हमको इंफॉर्मेशन देगा, उसको बोलेंगे हम आउटपुट डिवाइस। यानी जैसे मॉनिटर हम देखते हैं, हेडफोन से गाना सुनते हैं, उसी तरह से आप बोल सकते हैं कि प्रिंटर है, प्रिंट करके जो भी मैटर हम मैटर बना करके छापते हैं। आपके पास हो गया प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर से हम निकाल करके फोकस पे देखते हैं पर्दा इस सब पे। तो ये सब सारे चीज़ हो गए आपके पास आउटपुट डिवाइस। तो इसी तरह से डिवाइस Hardware को हम बांटते हैं। अब थोड़ा देख लेते हैं Hardware आखिर क्या है इसे। देखिए जनरली बताया गया ये वाला पॉइंट देख करके कार्य कर सकते हैं। तो आई होप यू कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। नई साल में नई वीडियो आ रहा है, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण आपको वीडियो नहीं मिल पा रहा था। आज से आपको रेगुलर वीडियो मिलेगा। अभी तो फंडामेंटल का वीडियो चल रहा है, प्रोग्रामिंग का भी वीडियो चलेगा। प्रोग्राम में आपको जो भी है से जैसे word pad, M S paint, M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, चार ठो प्रोग्राम, पांच ठो प्रोग्राम हम क्लियर करा चुके हैं। सारे चीज़ का वीडियो है डाला हुआ है चैनल पे, उस चैनल पे हमारे ही चैनल पे जाएँ और तो चैनल पे जाएं, आए हुए हैं ही तो जा कर के देखिए सारे वीडियो को और कंप्लीट करिए। आई होप यू कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग जाने Hardware और Software। Computer मुख्य रूप से दो चीज़ों के मिलने से बना है। क्वेश्चन यही होता है, Computer मुख्य रूप से किन किन चीज़ों के मिलने से बना है, ध्यान दीजिएगा, दो, Software और Hardware।